नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं हमारे YouTube channel में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं आठ, नौ और दस अगस्त की आपके राशि के महाराशि फल के बारे में। सबसे पहले दोस्तों, जिनका भी यह समय बर्थडे है, ये मैरिज एनिवर्सरी है, आप लोगों को हमारे तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करें। तो आइए इसी के साथ बात करते हैं यह समय ग्रहों की स्थिति कैसी रहेंगी, क्या क्या योग बनेंगे, इन सभी का आपके राशि पर कौन सा असर पड़ने वाला है, किन किन चीज़ों से आपको सावधान रहना होगा और कौन कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली साबित होंगे। यह समय आपका लव लाइफ कैसा रहेगा, स्वास्थ्य कैसा रहेगा, दोस्तों इन तीन दिनों में आपका पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा और आप लोगों के आर्थिक स्थिति और धन की स्थिति को लेकर कैसे कैसे योग बन रहे हैं, इन सभी की महत्वपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में हम देने वाले हैं। तो आप सबसे विनती करेंगे कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, आप सभी लोगों के जीवन में धन की प्राप्ति होने के साथ साथ कई प्रकार के शुभ समाचारों की प्राप्ति भी होने वाली हैं। आप लोगों की जिंदगी बहुत ही बेहतरीन होंगे, आपको सभी सुख सुविधाओं से लाभ की प्राप्ति होंगे, आपके धन में वृद्धि की प्राप्ति होंगे, आपके द्वारा किया गया मेहनत पे रंग लाने वाला है। कार्यस्थल में बड़े अधिकारी भी आपसे काफी खुश होंगे। विद्यार्थियों का मन भी पढ़ाई लिखाई के प्रति लगेंगे। संतान की ओर से आपको कोई खुशखबरी मिल सकती है। नौकरी और बिजनेस बढ़ाने के लिए नई प्लानिंग कर सकते हैं। धन की तंगियां भी अचानक से खत्म हो जाएंगी। आप लोगों के रिश्तों और संबंधों में मधुरता बनी रहेंगे। व्यापार व्यवसाय के क्षेत्र में कुछ बड़ा सुधार होने वाला है। विदेशों से भी आपको शुभ समाचारों की प्राप्ति होंगे। कार्य क्षेत्र में भी आप लोगों के सोचे हुए कार्य पूरे होंगे। आप लोगों के जीवन के परेशानियां भी कम होती हुई दिखाई दे रही हैं। मित्रों, इस समय किसी भी फैसले को लेने से पहले अच्छे से विचार करने की जरूरत होगी। आप अपने व्यापार और कार्य क्षेत्र में भी दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की कर सकते हैं और माता पिता के सहयोग से आप लोगों के सभी अधूरे बिगड़े कार्य भी पूरे होंगे। घर में नए मेहमानों का आगमन भी होने वाला है। आप लोगों को आर्थिक रूप से तरक्की भी प्राप्त होंगे। आपके लिए समय बेहद ही फायदेमंद साबित होंगे और आप लोगों के रुके हुए सामाजिक कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता की प्राप्ति होंगे। आपके जीवन की परेशानी खत्म होंगे। जीवन साथी के साथ बहुत ही अच्छा समय व्यतीत कर सकते हैं। आप लोगों की जरूरतें भी आसानी से पूरी होंगे। जो व्यक्ति प्रेम प्रसंग में हैं उन लोगों को भी प्रेम से संबंधित कोई अच्छी खुशखबरी की प्राप्ति होंगे।
आपके जीवन में उन सभी कार्य को संलग्न कर सकते हैं जो आपके लिए लाभकारी रहेगा, जो आपके लिए कल्याणकारी रहेंगे। आप अपने सभी अधूरे सपनों को पूर्ण कर सकते हैं, घरेलू जरूरतों को भी आसानी से पूर्ण कर सकेंगे, जो आप लोगों की नई मिसाल को स्थापित कर पाने में सक्षम होंगे।
मित्रों, आपके सारे अधूरे कार्य बनना शुरू होंगे। आपके रास्ते में आने वाले दुश्मन भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। आप लगातार प्रगति की राह पर चलेंगे। आपके परिवार में शांति का माहौल रह सकता है। नई नौकरी मिलने के योग भी बनते दिखाई दे रहे हैं। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। आपको नए काम काजों को करने के मौके मिलेंगे। आप अपने जीवन में राजा जैसे जिंदगी बिता सकोगे। आपको कर्जों से छुटकारा मिल सकता है। आपको कम मेहनत में अधिक सफलता की प्राप्ति होंगी। शनिदेव जी की कृपा से आप अपने जीवन में आगे बढ़ते जाएंगे। आपको सच्चे मन से भगवान शनिदेव जी की पूजा अर्चना करके शुरू किया गया कार्य भी आपके लिए लाइफ चेंजिंग साबित होंगे। वैवाहिक जीवन में चल रहे तनाव भी दूर होंगे। आपको अपने करियर में आगे बढ़ने के कई नए अवसर भी प्राप्त हो सकते हैं। आपको बड़ी से बड़ी मुश्किलों को आसानी से पार कर सकते हैं। जीवन में आपका उजाला आ सकता है तथा आप अपने हर कार्य में लाभ ही लाभ कर सकोगे। आर्थिक स्थितियां भी मजबूत होंगे। आप अपने सभी काम काजों में सफलता को हासिल कर सकते हैं। जीवन साथी से चल रही अनबन भी दूर हो सकती हैं। आने वाले दिनों में आपको अच्छे खासे फलों की प्राप्ति होंगी। घरेलू समस्याओं का समाधान भी निकाला जा सकता है। जो लोग काफी लंबे समय से नौकरी की तलाश में इधर उधर भटक रहे थे, उनको अच्छी नौकरी मिल सकती है। ऑफिस के कार्य को आप आसानी से कर सकोगे। आप किसी यात्राओं पर जा सकते हैं। आपको संतान के पक्ष के सुखों की प्राप्ति होंगे। आपके सारे रुके हुए काम काज सफल होंगे। अचानक से गुप्त तरीकों से धन दौलत की प्राप्ति होंगे। आपके जीवन में आपको विशेष बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगे। कार्य क्षेत्र में आप बिल्कुल नए और ताजगी भरे जीवन में नए माहौल को बना सकोगे। नौकरी में आपको पदोन्नति मिल सकती है तथा आपके काम काजों की प्रशंसा होंगे। व्यापार व्यवसाय में आपको अधिक मात्रा में धन दौलत की प्राप्ति होंगे। आपके मन में सकारात्मक विचार उत्पन्न होंगे। आपको धन लाभ होने के साथ साथ समाज में आपको मान सम्मान की प्राप्ति होंगे। सरकारी अधिकारी का पूरा सहयोग मिल सकता है। जीवन साथी और बच्चों के साथ हंसी खुशी समय व्यतीत कर सकोगे। समाज में आपकी लोकप्रियता बढ़ सकती है और कुंवारे लोगों के रिश्ता आ सकते हैं। व्यापारियों का व्यापार बढ़ सकता है। आपके बिगड़े हुए काम बनेंगे। आय में वृद्धि होंगे। घर परिवार में आपका सुख शांति का माहौल रह सकता है। भाई बहनों का सहयोग मिल सकते हैं। घर बाहर प्रसन्नता रह सकती हैं। आपको उत्साह में बढ़ोतरी होंगे। कारोबार व्यापार में वृद्धि का योग रह सकता है। नौकरी में चल रहा तनाव भी आपके अवश्य दूर होंगे। उत्साह से काम कर सकोगे। माता पिता का सहयोग भी आपको अवश्य हासिल होंगे। घर परिवार में आपके सुख शांति रह सकता है। आपकी राशि में चंद्रमा रहेंगे जो आपके सारे बिगड़े हुए कार्य को बनाएगा। विद्यार्थियों के लिए यह समय काफी उत्तम रह सकता है। बिजनेस और कार्य क्षेत्र में आपको सावधानी रखनी होंगी। माता पिता का सहयोग भी आपको अवश्य हासिल होंगे। कार्य क्षेत्र में विशेष बड़ी खुशखबरी और कई प्रकार के सुन अवसरों की प्राप्ति भी अवश्य होंगे। आपके जीवन में धन दौलत की बरसातें होने वाली हैं। आप घर परिवार में खुशियां आ सकता है तथा जीवन साथी के साथ आप कहीं बाहर घूमने जा सकते हैं। कार्य क्षेत्र में आपको विशेष बड़े और सुनहरे अवसरों की प्राप्ति होंगी। परिवार के माहौल को आप खुशी बना सकोगे। आप लगातार प्रयासरत रहेंगे और मन लगाकर कार्य करोगे तो आपको जीवन में सफलता की प्राप्ति अवश्य होंगी। सुबह उठकर सबसे पहले माता संतोषी का चरण को स्पर्श करने से आप अपने दिन की शुरुआत करें, जिनसे कि आपके दिनचर्या में आने वाली सारी की सारी बाधाएं समाप्त हो जाएंगे। आपका दिन भी आनंदमय रहेगा और आपके जीवन में आपको विशेष बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगी। मित्रों, आप लोगों के ऊपर धन की देवी माता लक्ष्मी जी की कृपा विशेष बनी रहेंगी, जिनके कारण आपके जीवन की समस्त प्रकार की समस्याओं से छुटकारा मिलने वाला है। कार्य क्षेत्र में विशेष बड़े खुशखबरी का आगमन होने वाला है। आपके भाग्य के सितारे भी आपका सहयोग करने वाले हैं, जिनके कारण आपको बड़ी खुशखबरी मिल सकते हैं। आत्मविश्वास से आपके आय के स्रोत प्राप्त होंगे, मान सम्मान मिल सकता है, रुके हुए कार्य भी पूरे हो सकते हैं। आपके लाभ में वृद्धि हो सकती है, सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि हो सकती है और असहाय लोगों की मदद करने की प्रेरणा भी जागृत कर सकते हैं। आपको सभी तरफ से सफलता मिल सकता है। आप जल्दबाजी में किसी भी प्रकार के कोई भी कार्य को न करें। लेन देन में सावधानी आपके लिए आवश्यक रह सकती हैं। दूसरों के बहकावे में आकर आप कोई भी आपको आकस्मिक धन दौलत की प्राप्ति हो सकती है। आपके जीवन में आपको सही फैसले लेने होंगे। आपको ऐश्वर्य में बढ़ोतरी होंगी। आप अनावश्यक किसी भी कार्य को न करें। आपके वाद विवाद में आपको पढ़ने से बचने का प्रयास करने होंगे। सामाजिक क्षेत्र में आपको सक्रिय रहने की जरूरत रह सकती है। आपको सकारात्मक और विशेष बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगी। ऑफिस में आपके सहकर्मी भी आपके कारोबार में आपको कंधा दे सकते हैं। साथ ही आपके जीवन में आगे बढ़ने से आपको मानसिक सुकून और शांति की प्राप्ति होने वाली है। आपको नियमों और कानूनों का पालन भी अवश्य करने होंगे। आपको ट्रांसफर संबंधी कारोबार में लाभ हो सकता है। आपको जीवन में विशेष बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगी। कार्य क्षेत्र में आप लोगों की किस्मत भी अचानक से चमत्कार बनने वाली है। आपके प्रयास बढ़ सकते हैं आपको, लेकिन उनका फल थोड़ा सा विलंब से मिल सकता है। जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा आपके सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी होंगे। आप परिवार को समय दे सकते हैं। काम के सिलसिले में आपको अच्छे नतीजे में गुणवत्ता आ सकते हैं। आपका काम लोगों की नज़र में आ सकता है। आपके बॉस भी आपसे खुश होंगे। आपको अपने सुखों का बढ़ाने के लिए अच्छा खासा धन भी खर्च करना पड़ सकता है।